है गुड़ मॉनिंग दोस्तों मेरा नाम राहुल है और मैं अपने वीडियो में प्लांट को डिस्क्राइब करता हूँ तो आज मैं जो प्लांट डिसक्राइब करने वाला हूँ, वो आपके सामने है, यह यल्लो कलर का फ्लावरी प्लांट, ठीक है? तो चलो सुरू करते हैं, पहले सुरू करते हैं कि इसका स्अइंटिफिक नाम क्या है? तो इसका scientific नाम है Alamandine cathartica So, Alamandine genus है, cathartica species है और species हमेशा genus को describe, species हमेशा plant को describe करती है, ठीक है So, cathartica इसके लिए कहता है, because cathartica का जो, ये Greek word से आया हुआ, जो Greek language से आया हुआ हुआ है, cathartica का मत्तब होता है cleansing, ओके So, इसकी ये plant की नहीं अपनी laxative property है, तो आपके गट को clean करता है, तो इसके लिए word है इसके लिए species नहीं है cathartica ठीक है So, अच्छा तो इस cleansing कैसे करता है, because देखो ये plant के अंज़र जो chemical है ना, वो वो काफी toxic है तो इस plant में ना Alamandine लाम का chemical मिनता है, जो इस plant को toxic बनाता है, so diarrhea वगर, diarrhea होगा vomiting होगा, ठीक है, तो कुछ इसके laxative property है, इस plant में Okay, so अगर है ना, और एक मैं आपको बता इसके sap, अगर कभी आपके sap मनतब इसके अंदर का जो fluid है, प्लांट के कभी आपके हाथ या स्कीन या आपके skin पे लगेगा, आपको काफी इरिटेशन फील होगा So, हमेशा ना, human और human जो अपने बच्चे होते हैं You know, human babies and आपके pet animals को इस plant से थोड़ा दूर रखिए I mean, they can see this plant, but इसके अंदर के sap को ज़्यादा explore करने ना बोलिएगा ठीक है? अब इस plant का हम लो common name देखते हैं तो इस plant का common name है yellow alamenda विकास ये yellow color का alamenda है अच्छा, दूसरा नाम है angel's trumpet अच्छा, trumpet इसके लिए कहते हैं because trumpet का मतबता तूरही जो आप marriage वगर में वजाते हो celebration के लिए तूरही का movie कुछ इस तरह से दिखता है तो इसको कहते है trumpet अच्छा, अच्छा, और इसको ना cup of gold भी कहते हैं क्योंकि cup जैसा भी दिखता है और yellow color है थोड़ा तो इसको gold जैसा समझते है तो इसको कहते है cup of gold तो अच्छा अभी हम लोग इसके बारे में और इसको थोड़ा सब्सक्राइब करके देखते हैं तो इसका नहीं यह green color का leaf और yellow color का फ्रावर काफी contrast लगते हैं और बहुत ही सुन्दर दिखते हैं अच्छा, अब मैं आपको चलो लेके चनता हूँ Chinese mythology की तरफ so Chinese mythology में न लोग यह मानते थे कि 10 सूरिय थे, एक टाइम आकास में 10 सूरिय थे और 10 के 10 सूरिय थे एक बार अर्थ को अर्थ के अर्थ के पास आ गए और अर्थ को काफी गरम करे थे उस वक्त अर्थ पे how ye नाम का एक आर्चर रहता था और बहुत ही प्रसिद्ध था वो मतलब जिस तरह से महा भारत में आप अर्जुन का नाम लेते हो ना उसी तरह से चैनिस माइथोलोजी में how ye का नाम लिया जाता है when it comes to the skillful archer तो आर्चर ने सूरिय से जाके बात की और उनको reasonably negotiate किया उनके साथ कि आप चले जाएए यहां से पर सूरिय जाने के लिए तयार नहीं थे यह भी है अलमेंडेन का थार्टिका ठीक है और कहते है कि एक सूरिय को उसने छोड़ दिया क्योंकि आर्थ की प्रॉस्परेटिकल सूरिय होना जरूरी है तो एक सूरिय इसके लिए आस्मान में एक सूरिय दिखता है ऐसा चैनीज मैथालोजी में दिखा गया है ठीक है अचा अब क्वेशन यह नहीं कि यह प्लांट एक्शुली है कहां का इस यह नेट्व कहां का है तो यह ब्राजील का प्लांट है क्योंकि आप जब भी गई प्लांट को इस एक प्लांट इस्कें प्लांट मिलेगा यह पता चैनता है कि यह जो प्लांट है यह ब्राजील का नेट्व स्पेसिस है ऐन फैक्ट यह जो फ्लावर है którego पॉलावर है ऊओ इनो पॉटारिका का ओफिसल फ्लावर है ठीक है और के डिस्क्राइब कर सकते हम इसके बारे में अच्छा कुछ लोग पुछते क्या यह इन्वेजिव स्पीसिस है का यह प्लांट इन्वेजिव स्पीसिस तो नहीं मानते हम जादा लेकिन जब आप ऐस्टेलिया के नॉर्थन कुछिलेंड की बात करोगे तो वहां पर जो न बिजव पिंचिस मौना जा रहा है घो मों अब यह दो अपने पर शीठे से भी परांट करता है तो इसका अब जो इन्फेक्शन अब सवाल यह कि इसको प्लाइस नाम का एक है प्लास वाइड फ्लाय है तो यह दूक है बेसीकली इसको इन्फेक्शन होता है अच्छा अब लोग कहते हैं कि क्या ये प्लांट का अब रूस does YOUR हो सकता है बिकॉस जी नेचए रेहा थो इसके जूस कना पैस्टिसाइढ भी उस किया जाता है और इसका जो पैस्टिसाइट से दूस्ट नो rewarded Osaka प्या को होता है गाडन में आप किया जाता है अच्छा अच्छा हर प्लांट काने एक सिंबॉल होता है तो इसका क्या सिंबॉल है इसका जो सिंबॉल है वो है लव एंड लाइट मतलब प्रेम और प्रकाश ठीक है तो आज जो भी मैंने इस प्लांट के बारा में को डिस्क्राइब किया है और इसे के साथ मैं आप लोगों से विदा लेता हूं थैंक्यू वेरी मॉच